नमस्कार, आप देख रहे हैं RK Dangi चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो निमी या सीबीटी एग्जाम की जो फीस पेमेंट को लेके जिन भी जिन भी लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही है वो आप एक बार इस वीडियो में समझ लीजिए। पिछले भी मैंने दो तीन वीडियो डाले, उसके अलावा भी थोड़ा सा लैक ऑफ कॉन्फिडेंस की वजह से अभी भी कहीं ना कहीं थोड़ा सा समस्याएँ लोग बाग फेस कर रहे हैं। देखिएगा, ये फीस पेमेंट हो, हो रहा है, ये फीस पेमेंट हो रहा है आपका ITI CBT exam July 2021 में जो परीक्षाएं प्रस्तावित हैं ऑनलाइन एग्ज़ाम। अब आप समझिएगा कि ये 28 या 27 जुलाई से स्टार्ट होगी एग्ज़ाम और ये काफ़ी एक महीने या उससे आगे तक भी चल सकती है। इसमें सम्मिलित होने वाले स्टूडेंट आपके लेफ्ट ओवर ट्रेनी ही, अभी बच्चों की जो जितने भी लेफ्ट ओवर ट्रेनी थे उन्हीं की फीस पे हो रही है। अब आप वन बाई वन में कुछ जो आपके बिंदु हैं उन पर डिस्कस करूंगा। आप देखिएगा मेरी मोबाइल स्क्रीन पर, देखिएगा फेस बाईसवा फेस है जिसका अभी जो एग्जाम को इन्होंने क्या दिया है, बाईसवा फेस दिया है। इसके अंतर्गत जो हमारी एग्जाम हुई थी 28 दिसंबर से 10 अप्रैल के बीच में, उस एग्जाम के लिए जो एलिजिबल थे किसी कारण से वो बच्चे छूट गए हैं, या तो उनका फीस पेमेंट नहीं हो पाया, फीस पेमेंट भी हो गया है लेकिन उनका परीक्षा में वो सम्मिलित नहीं हो पाए हैं। सम्मिलित नहीं हो पाए, चाहे वो एबसेंट रह गए हों, चाहे उनका हॉल टिकट आया हो नहीं आया हो, किसी भी कारण से वो परीक्षा में सम्मिलित अगर नहीं हो पाए तो उन लोगों की फीस आपको दोबारा पे नहीं करनी है। ये बात आप अच्छे से क्लियर समझें। उसके अलावा फीस पे करनी है लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग। अब लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग में एक और क्लॉज मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ। 2018 में जितने वन ईयर ट्रेड थे, जैसे कि कोपा वेल्डर है, इसमें अगर बच्चों आपके बच्चे ये वाले भी लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग में ही काउंट हो रहे हैं, क्योंकि इनकी परीक्षा भी होनी उसी फेस में थी लेकिन किसी कारण से नहीं हो पाई है, तो आपके 2018 वन ईयर ट्रेड के जितने भी स्टूडेंट हैं वो आपके बच्चे लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग में ही काउंट होंगे, हैं वो Supplementary फेस के, तो उनकी फीस आपको पे करनी है। ठीक है, एक पॉइंट ये क्लियर हुआ। दूसरा पॉइंट, जिन भी बच्चों का अभी जो रिजल्ट आया है 31 मई से 3 जून में, जो 2-3 दिन लगा, 31 जून 31 मई को आया था रिजल्ट सेकेंड ईयर का, फिर 1 जून 2 जून 3 जून 2021 में जितने भी रिजल्ट जो अभी लेटेस्ट आए हैं, इन रिजल्ट में अगर किसी भी बच्चे का अगर बैक लगा हुआ है तो उस बच्चे की फीस को आपको पे नहीं करना है। हमने बार बार इस चीज़ को बोला है, मतलब नहीं करने का मतलब है कि फीस पे हो ही नहीं रही है, किसी भी जगह पर ऑल ओवर इंडिया में फीस पे नहीं हो रही है, तो आपको फीस पे आप नहीं कर पाएंगे। सबसे अच्छा तरीका एक जो लिंक है ऊपर वाली व्यू लिस्ट जो आप देख रहे हैं ना, सबसे ऊपर वाली, ये डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा और पहले भी मैंने ये लिंक आपके साथ शेयर की हुई है पहले वीडियोज़ में।
तो इसको भी मैं आपको जैसे दूंगा तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो आईटीआई का आपको एमआईएस कोड डालना है तो आपकी लिस्ट दिख जाएगी। उसके अंदर जो अभी रिजल्ट में फेल हुए वो भी बच्चे सो होंगे, तो उनकी आपको फीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन उसके अंदर ऐसे बच्चे जिनकी परीक्षा नहीं हुई थी, अगर वो बच्चे सो हो रहे हैं तो उनकी फीस पे कर दें। और सीधा एक ही जवाब है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, जिन बच्चों की आपको फीस पेमेंट पे आप रोल नंबर डालकर अगर ऑप्शन आ रहा है पे करने का, उनकी फीस पे कर दें। जिनका नहीं आ रहा है तो परेशान ना हो, वो कुछ टेक्निकल इशू हैं, वो भी मैंने बार बार जो मेरे पे बात हुई है फ़ोन पर भी मैंने बताया क्या हो रहा है कि अभी ग्रीवियंस का फेस चल रहा है 10 जुलाई तक। अभी इन्होंने बोल दिया है जो बिहार स्टेट है कुछ जगह के रिजल्ट अभी भी नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहे हैं, तो 10 जुलाई तक फिर से पोर्टल खोला है NCVT MIS portal ED practical marks entry के लिए। इसके बाद 14 जुलाई तक एसपीआईयू मतलब स्टेट गवर्नमेंट का जो सबसे हेड ऑफिस है वहाँ के लिए डेट दी हुई है। उसके बाद 10 दिन उसके पास रहती है, तो 20 से 25 जुलाई तक ग्रीवियंस हो, नो रिकॉर्ड फाउंड हो, ये सारे मैटर सॉल्व कर लिए जाएंगे। उसके बाद फीस पे होगी, लगभग बोल रहा हूँ 20 जुलाई के बाद। अब आप 20 जुलाई के पहले भी हो सकती है, लेकिन जहाँ तक मेरा एक जो अंदाज़ा है वो एकदम 20 जुलाई के बाद ही उन बच्चों की फीस पे होगी जिनका Supplementary आया है इस एग्ज़ाम में। अब आप ये चीज़ समझ गए हैं। तो अभी बार बार हमसे पूछा जाता है कब से फीस पेमेंट की लिंक चालू होगी, तो आप समझिए अभी जब तक ग्रीवियंस और नो रिकॉर्ड फाउंड या रिजल्ट को लेकर जितनी भी कंप्लेन है ये सारी जब तक सॉल्व नहीं होती हैं और ग्रीवियंस के सारे रिजल्ट जब तक नहीं आते हैं, 15 से 20 जुलाई के बीच में ये रिजल्ट आपके सारे अपडेट हो जाएंगे। उसके बाद जब वो नया वो प्रोसीजर बताएंगे फीस पे करने का, तो तब आप फीस पे कर पाएंगे। अब देखिए दूसरा पॉइंट है, ये पेमेंट की लिंक है, इस पर आप जाइए इस लिंक पर, और जिस भी बच्चे को आपको लगता है कि ये पर किसकी फीस पे करनी है या नहीं करनी है, तो उस पर आप उसका रोल नंबर डालिए। अगर फीस पे का ऑप्शन आ रहा है तो उसकी फीस पे कर दी। लेकिन अगर वो बच्चे की पहले से फीस पे कर रखी है आपने, लेकिन वो परीक्षा में नहीं बैठा है, तो उसकी फ़ीस आप दोबारा पे ना करें। अब सुनिए आखिरी पॉइंट, अगर आपने बच्चे की पहले से फीस पे कर दी है लेकिन प्रवेश पत्र जारी नहीं हो हो पा रहा है या कुछ भी समस्या आ रही है, तो आपको ग्रीवियंस का जो पोर्टल है उस पर आपको ग्रीवियंस को रेज करनी है। उसमें फिर आपको ऑर्डर आईडी और इस तरह की अलग अलग समस्याएं आ रही हैं, क्योंकि ऑनलाइन का यूज़ करके आपने पेमेंट किया या कोई भी तरीका है, उसमें भी परेशान ना हो आप। आपकी जितनी जानकारी है इस पर आप गूगल फॉर्म्स पे भी ये जानकारी आप भर सकते हैं। रिसिप्ट ईमेल आईडी पे आया होगा तो आप जहां से भी भरे हैं फॉर्म उसकी जो रिसिप्ट देख लें, इस गूगल फॉर्म के जरिए भी आप जानकारी वहां फिल करके आप बच्चे की जानकारी दे सकते हैं कि इसकी फीस पे हो चुकी। अब आप समझिए आखिरी आखिरी का जो DGT ने ये सबसे पहले जो ये महत्वपूर्ण आखिरी में बोला है, Supplementary trainee की जो फीस प्रोसेस है on hold at present only left over trainee not appear in CBT examination can pay on Nimi. Further any information Convey to you. अब आप समझ लीजिए, अब आपको समझ में आ गया आखिरी पॉइंट। जो भी बच्चों जो लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग है सिर्फ और सिर्फ उनकी ही फीस पे हो रही है, लेकिन लेफ्ट ओवर ट्रेनिंग में जो वन ईयर ट्रेड के बच्चे थे 2018 के, वो भी इसमें इंक्लूडेड हैं, तो उनकी फीस भी आप पे कर सकते हैं। एक बार और आप अपने जगह आप कंसर्न ऑफिसर्स हैं आप और ऑफिस में, उनसे भी इसकी सलाह ले सकते हैं। चलिए आज का वीडियो ये आपके लिए था, क्योंकि 21 जुलाई लास्ट डेट है, तो आप जल्दी से फीस पे कर दें। अगर कोई बचा हुआ है जिनकी फ़ीस पहले से पे हो चुकी उनकी फ़ीस दोबारा पे नहीं करना है। एक जो बच्चे हैं वो not appear list में है। और लेकिन आप ये भी परेशान ना हो, ये जो लिस्ट में आप देखते हैं पेड लिस्ट में, पेड लिस्ट, लिस्ट में आप पुराने पेमेंट के बच्चे नहीं दिखेंगे। ये आपने जो अभी पेमेंट कर रहे हैं बाईसवें फेज में, वो वाले बच्चों के नाम दिखेंगे आपको पेड लिस्ट में। ठीक है दोस्तों, वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों को शेयर कर दें, जिससे कि सभी लोगों की समस्याएं सॉल्व हो जाएं। अ, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और वीडियो को शेयर ज़रूर कर दें जाते जाते। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।